पत्रस अव योहन्ना एक भीखारी का चंगा करा थी। तुरत ही पर्मात्मा व लंगडा मनई का चंगा कर देन। व यहां वहां चला और कुदा और पर्मात्मा के स्तूति करा का आरम कर देन। मंदिर के आंगान मा उपस्थित मनई अचंभित रहे हैं। जल्दी से मनई के एक थे भीड व मनई का देखा के लाने आई। जोन चंगा होई गराव हां। पत्रस उनसे कहिस यह मनई ठीक हा पर या बात्मा अचंभित मत होया। हम यही अपन शक्ति से चंगा नई करे हैं। या यहो भी नई कि हम पर्मात्मा के आदर करी थे। बलकि हुँ यिशु हैं जोन यमनई का अपन शक्ति से चंगा करी नहीं। कैसे हम यिशु के उपर भरुसा करी थे। वह तुम हीन तो आहा जन्वरोमी राजेपाल का यिशु का मार डाला किलाने कहे रहे हा। तुम उन्ही मार डाले हा जोन सब का जीवन दे थे। उकामन का कर रहे हा। तुम जोन भश्वक्त कहे रहा। वह पूरा भा। वह कहे रहा। कि मसी दुख उठाई और मर जाई। परमात्मा एही या तरीका से हो मदैन। एही से अपश्यताप करा और परमात्मा के तरब फिरा। ताकि उँ तुम्हे पापन का धोके साप कर दें। जब मंदिर के अगवा पत्रस और योहन्ना का सुनिन। ता उँ बहुत घबरा गें। ऐसे उँ उँ उन्हीं गिरप्तार करके जेल खाला मा डाल दें। पर जो उँ पत्रस कहे रहो हा उखे उपर बहुत से मनई विश्वास करें। युश्व पर विश्वास करा वाल इनके संख्या बढ़ के लगभग पांच जार होई गया। अगले दिन उँ यहुदी अगुः पत्रस और योहना का महै आजकउउ दूसर धर्मिक अगवन के सामने ले के आएं। उं वह मनई का भी ले के आएं जवन अपाहिज रहो हा। उं पत्रस और योहना से पूछीन कहुं से अधिकार से तुम वह अपाहिज मनई का चंगा करे हा पत्रस जवाब देश यह मनई जवन तुम्हरे सामने खड़ो हा ओही युशु मसी के सामर्द के द्वारा चंगा करोगा हा तुम युशु का प्रूस मचरहा देहा पर परमात्मा ओही फेर से जिंदा कर देहीं तुम उही अश्विकार कर देहा पर युशु के सामर्द के माध्यम के अलावा उधार पामा के लाने कोन दूसर चारा नहीं हबा। उँ अगवा हैरान रहे हैं कि पत्रस और योहन्ना बहुत सासी रूप से बात कर रह थी। उदेखिन कि इस अधारन में नहीं रहे हैं जो उनकी अनपड़ रहे हैं पर फिर उन्हीं याद आओ कि इम मनें येश्व के साथ रहे हैं एकि से उन उनसे कहीनहा हम तुम हीं बहुत ज्यादा धन दयोबह अगर तुम या मनें येश्व के बारे मां मनें का क्व आउ संदेश दईयहता ऐसा बहुत सारा बात कहे के बाद वूप इपत्रस और योहन्ना का जाय दईञ्गॉद僕